हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हो? आई होप आप सब ठीक होंगे और आप सभी का मेरे YouTube channel Lata's garden and blog में स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं अपने आंगन में एक छोटे से क्यारी है, उसमें मैं कौन-कौन से प्लांट लगाई हूँ, कौन-कौन से फ्लावर प्लांट है, कौन-कौन से सो के प्लांट है, तो वही मैं आप सबको दिखा रही हूँ। तो यहाँ पर ये देखिए, यह है वांडरिंग जो का प्लांट और ये हैंगिंग बास्केट में लगा हुआ है। और ये देखिए, इसकी कटिंग मैं लगाई थी एक दो महीना पहले, दो महीना पहले लगाई थी, तो देखिए कितना बूसी हो गया है वो। दूसरा है ये देखिए, ये पर्सलेन का प्लांट है, ये भी एक हैंगिंग बास्केट पॉट में लगा हुआ है। तो देखिए कितना बूसी हो गया ये भी, अभी इसमें फ्लावर कम आ रहे हैं। और इधर देखिए, यहाँ पर इस गमले में तुलसी का प्लांट लगा हुआ है और उसके नीचे छोटा-छोटा धनिया का प्लांट भी उगाया है। देखिए पौधा, उसका बीज मैं डाल दी थी। और यहाँ पर ये देखिए, इसमें छोटू सा मटकी में स्नेक प्लांट लगाई हूँ, ये बहुत अच्छे से चल रहा है ये। और ये है जेड प्लांट, ये देखिए। और वास्तु के हिसाब से अपने घर में जेड प्लांट ज़रूर रखना चाहिए। आप सब भी अपने घरों में जेड प्लांट रख सकते हैं। ये बहुत ही शुभ पौधा माना जाता है और लक्की प्लांट भी कहते हैं इसे। चलिए आगे चलते हैं। और यहाँ पर ये देखिए, इतना छोटा सा है मेरा आंगन और वो छोटा सा क्यारी बना हुआ है, उसमें अपने मैं शौक़ पूरा करती हूँ। जो भी प्लांट मिलता है मैं उसको इस क्यारी में लगा देती हूँ, फिर वो सेफ भी रहता है, फिर बाद में मैं इसको गमले में रिपोर्ट कर देती हूँ। तो देखिए ये है पर्पल हार्ट का प्लांट। ये देखिए, इसमें छोटे-छोटे पिंक कलर के बहुत ही खूबसूरत फ्लावर आते हैं, देख सकते हैं। और ये भी कटिंग से आसानी से लग जाती है। देखिए मैंने दो तीन पार्ट में इसको लगाया हुआ है, देख सकते हैं। और ये भी बहुत जल्दी ग्रो हो जाता है, लेकिन इसमें एक बात ध्यान रखना चाहिए, पानी कम दे इसमें, ओवर वाटरिंग ना करें, नहीं तो प्लांट आपका गल जाएगा। और इधर देखिए मेरे बोट लिली रियो का प्लांट का कलेक्शन, ये देखिए एकदम बहुत ही ज़्यादा बुशी हो गया है, एकदम पार्ट पूरा भर गया है ये। और ये एक ऐसा प्लांट है कि इसकी एक छोटी सी कटिंग उसमें से निकाल के जो मल्टीप्लाई हो रहा है ना, उसमें से एक निकाल के लगा दोगे तो कुछ ही दिनों में पूरा पार्ट भर लेता है। और इधर देखिए ये है टेंगल हार्ट की पार्ट, ये देखिए कितनी खूबसूरत लंबी लंबी इसकी बेलें हैं, देख सकते हैं बहुत लंबी हो गई है बेल। और एक छोटे से ये कंटेनर में लगा हुआ है और काफ़ी हेल्दी भी है, देख सकते हैं। और इसकी पत्तियां देखिए कितनी चमकदार हैं और इसकी पत्तियां काफ़ी ठीक होती है और अपने पत्तियों में पानी स्टोर करके रखती है, इसे बहुत कम पानी की ज़रूरत पड़ती है और ये भी बहुत ही जल्दी लग जाते हैं। और ये देखिए, ये शायद कैक्टस का प्लांट है, ये भी बहुत खूबसूरत लगता है और इसको मैं क्यारी में लगा दी हूँ देखिए। और अभी क्या है, मेरे पास गमले की कमी है और मेन बात तो यहाँ पे जगह की भी कमी है। छोटा सा आंगन है, उसमें क्या-क्या लगाएं, बहुत सारे इस साइड भी गमले हैं, उस साइड भी गमले हैं। और जो और गमले में जैसे नहीं लगाना रहता है तो मैं इसी क्यारी में सबको लगा देती हूँ। ये देखिए बोटली का दूसरा वैरायटी, दो वैरायटी है मेरे पास और ये भी काफ़ी खूबसूरत लगता है, देख सकते हैं आप। ये देखिए इसकी पत्तियाँ पीछे पर्पल कलर की है और इधर इसका वाइट और ग्रीन का कॉम्बिनेशन है, बहुत ही खूबसूरत। और यह है एक मेडिसिनल प्लांट पत्थर चट्टा। ये देखिए बहुत काम आता है। आयुर, आयुर्वेद में इसका बहुत ही महत्व है। जिसको भी मतलब पथरी रहता है कहते हैं उसको इसे, इसके एक पत्ती रोज़ खाना चाहिए, उससे काफ़ी राहत मिलता है। और ये देखिए वांडरिंग जीव का तो मेरे garden में बहुत जगह जगह इसका प्लांट है, कटिंग है, मैं बहुत देती भी हूँ अपने फ्रेंड्स को। और ये देखिए ये टर्टल वाइन की बेलें भी है और ये है मॉर्निंग ग्लोरी। देखिए मॉर्निंग ग्लोरी जगह जगह मेरे क्यारी में उगाते हैं। ये देखिए ऐसे ही इसका बीज, फल से बीज निकल जाते हैं और फिर झड़ के फिर से नए पौधे कई जगह यहाँ पर क्यारी में हैं और उसमें फ्लावर भी आने चालू हो जाते हैं। तो देखिए आप इसका बीज स्टोर करके भी रख सकते हैं बारिश के दिनों में लगाने के लिए। देखिए बोट लिली का और एक और पॉट है यहाँ पर जो पूरा भरा हुआ है। यहाँ पर ये देखिए कैलेडियम, कितना खूबसूरत लीफ है इसका। देखिए कैलेडियम बहुत ही खूबसूरत लगता है मुझे तो इसका प्लांट। इसकी पत्तियाँ देखिए colourful. और ये है ड्रेसिना। एक मैं पिछले बार जो video बनाई हूँ ड्रेसिना वाला, तो उसमें जो कटिंग लाई थी मंग के, मैं उसको लगाई हूँ यहाँ पर, तो वो अच्छे से ग्रो कर रहा है। और यहाँ पर ये देखिए कोलियस, और ये कौन सा प्लांट है ये मुझे नहीं पता इसका नाम, पर देखिए इसकी भी पत्तियाँ एकदम मैरून कलर है, अच्छा ही दिखता है ये। देखिए मैं इसकी कटिंग करते रहती हूँ, बहुत जल्दी ये बढ़ जाता है। और यहाँ पर ये देखिए डेंथस, ये वाले हैंगिंग पार्ट में। और ये देखिए इसके जो फ्लावर सूख गए हैं उसको निकाल देती हूँ। और ये रेड कलर का और पिंक कलर का एक ही पार्ट में लगा दी हूँ, देखिए। और इसमें अभी फ्लावरिंग हो रही है। और यहाँ पर देखिए नीचे कोलियस बहुत ही खूबसूरत लग रहा है, ये वाला मुझे बहुत पसंद है। ये देखिए कलर बहुत खिल के आया है। ये देखिए यहाँ पर भी है कोलियस। मेरे पास दो तीन वैरायटीज़ हैं, आप सबको पिछले video में दिखाई हूँ मैं। और ये इसलिए इतना कलर इसका खिल के इसलिए आया है क्योंकि ये छाया छाया में है ये। और ये देखिए ये क्रिसमस ट्री का प्लांट है, बहुत बड़ा हो गया है, ये काफ़ी पुराना है, छः साल पुराना है। और देख सकते हैं अभी भी बहुत हेल्दी है और काफ़ी ऊंचा भी हो गया है बड़ा। और इसी के नीचे कॉलेज का प्लांट है तो उसमें धूप कम आती है, इसलिए उसका कलर बहुत ज़्यादा खिल के आया है। और ये देखिए क्यारी में मैं लगाई हूँ अरबी, ये देखिए अरबी के पत्ते और इसका, और ये है मैक्सिकन पिटूनिया। इसमें फ्लावर ही नहीं आते, मेरी क्यारी में लगा हुआ है। कभी-कभी पर्पल कलर का फ्लावर आता है इसमें, बहुत कम आता है लेकिन। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये मेरी क्यारी में मैं इतना मतलब अपने प्लांट का कलेक्शन रखी हूँ, फ्लावर का और सो प्लांट का। तो आप लोगों को ये video कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। तो फ्रेंड्स मेरे पास मेरी क्यारी में, छोटे से क्यारी में जितना भी प्लांट का मेरे पास कलेक्शन है वो सब मैं आप सबको दिखाई हूँ। और हम plants लवर, flowers लवर और गार्डनर जो हैं, कहीं से भी कोई भी प्लांट का कटिंग मिल जाता है तो उसे हम लाके अपने garden में लगा देते हैं। तो देखिए मेरे पास ये सब कलेक्शंस है। और ये देखिए, ये है मीठा नीम का प्लांट, बहुत बड़ा हो गया है, काफ़ी बड़ा हो गया है। तो फ्रेंड्स ये video आप लोग को कैसे लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। और जो भी नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर देना। और फिर आगे मैं और video लाते रहूँगी, आप लोग के नई नई video लाते रहूँगी और नई नई जानकारियों के साथ। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट video में। Bye bye.